Hello friends, welcome back to gharpeseekho। तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और तंदुरुस्त होंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, अभी आंवला का सीज़न चल रहा है और अभी ये जो amla candy होती है ना, बहुत ही टेस्टी होती है फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा इसके बेनिफिट हैं, हेल्थ बेनिफिट है। इसको आप ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए देखते हैं कैसे बनती है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैंने लिए थे इसमें अराउंड एक के जी आंवला है। ये छोटा वाला आंवला है। आपके यहाँ यदि बड़ा वाला मिलता है तो आप बड़े वाले से भी बना सकते हैं, और यदि नहीं मिल पा रहा है तो आप छोटे वाले से भी बना सकते हैं। इस पर मैंने छोटे वाले आंवला से ही बनाया है फ्रेंड्स। सबसे पहले हमें आंवलों को अच्छे से धो लेना है, उसको वॉश करके फिर उसको थोड़ा सा कुकर में हल्का सा बॉईल करेंगे फ्रेंड्स। बिसिल जब आने वाली होती है ना, या तो एक बिसिल ले लीजिए या तो बिसिल आने के पहले ही इसको ऑफ़ कर दीजिए। और उसके बाद जब ये आंवला पक जाता है तो इस तरीके से रहेगा। इसका पानी फ़िल्टर कर दीजिए और हम आंवला को निकाल लेंगे एक प्लेट में। उसके बाद हम सारे आंवला के जो कलियां होती है ना, उसको निकाल लेंगे और जो हमारे इसके बीज होते हैं उसको हम बाहर कर देंगे फ्रेंड्स। बहुत ज़्यादा हमें आंवला नहीं पकाना होता है कैंडी का, हल्का सा ही पकाना होता है। तो इस तरीके से हमें आंवला को पका लेना है और उसकी कलियों को निकाल लेना है। यही होता है सबसे फर्स्ट प्रोसेस। उसके बाद में हम क्या करेंगे, जो हमारे ये आंवला हमने निकाल लिए हैं ना, उसको फिर हम, तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। नेक्स्ट प्रोसेस में हमें क्या करना है कि जितना हमने आंवला लिया है, यदि एक के जी आंवला है तो आप एक के जी शुगर ले लीजिए और किसी एक एयर टाइट कंटेनर में हम इसको रखना है फ्रेंड्स, थोड़ा बड़ा हो। और जैसे मैंने स्टील का डब्बा ले लिया है और सबसे पहले हमें आंवला को रख देना है उसमें और फिर ऊपर से शुगर डाल देनी है। शुगर को हमें अच्छे से चारों साइड से उसमें बिछा देना है अपने हाथ की हेल्प से। और इसके बाद हम इसको रख देंगे बंद करके। और बंद करके रखने के बाद में ना हमें ऐसी जगह रखना है या तो जहाँ चींटियाँ ना लगे, या फिर यदि आपके घर में चींटियों का प्रॉब्लम है तो जैसे कि कभी-कभी आ जाती हैं चींटियाँ, तो एक थाली में पानी भर लीजिए और उसके ऊपर एक डब्बा रख दीजिए। तो क्योंकि ये तीन दिन तक रखा रहेगा फ्रेंड्स, चींटी वगैरह का आपको ध्यान रखना। और हर दिन ना इसको आप एक बार थोड़ा सा देख लें कि कोई फंगस वंगस नहीं आनी चाहिए, क्योंकि ऐसा कभी-कभी हो जाता है या बारिश के सीज़न में बना रहे हैं कैंडी तो। तो ये देखिए, मैं बीच में मैंने इसको ऑब्जर्व कर लिया, तो ये एक दिन के बाद की कैंडी में इतना शक्कर मेल्ट हो जाता है। दूसरे दिन आप आ, कम से कम इसको तीन दिन मिनिमम रखिए इसी में ही। तीन दिन रखने के बाद आ, जब अच्छे से पूरा शुगर जो होता है ना, अब बीच में उसको चला दीजिए, जिससे कि जो बची कुछ शुगर होती है वो भी अच्छे से उसमें घुल जाती है, नीचे कई बार शुगर रहती है। और उसके बाद में हम इसको तीन दिन के बाद हम इसको फ़िल्टर करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, जब मैं फ़िल्टर करती हूँ तो ये कितना आ, अच्छे से कैंडी बन के तैयार हो सकती है। आप ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगती है, पर हम इसको ऐसे स्टोर नहीं कर सकते ज़्यादा दिन तक, तो हमें इसको ड्राई करना होता है। तो देखिए मैं इसको पूरा कैंडी को फ़िल्टर कर रही हूँ। और ये फ़िल्टर करने के बाद फ्रेंड्स, यदि आप घर में कैंडी बनाते हैं तो आपको जूस भी मिल जाता है और कैंडी भी मिल जाती है। तो आंवला जूस बहुत बेनिफिट होता है फ्रेंड्स, इसको स्टोर करके आप गर्मियों में पिए। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हमने कैंडी को फ़िल्टर करके तीन दिन सुखा लिया है और सुखाने के बाद हमारी इतनी कैंडी बची हुई है। और कैंडी जब अच्छे से सूख जाए तब हम उसमें पिसी हुई शक्कर मिलाना है फ्रेंड्स। पिसी हुई शक्कर से क्या हुआ, हमारी कैंडी एक दूसरे से चिपकेगी नहीं और कैंडी बहुत टेस्टी बनती है। बच्चे इसको बहुत आसानी से खा लेते हैं और उनको मज़ा भी आएगा। तो एक टॉफ़ी तरीके से उनके लिए हो जाती है और उसके साथ साथ हमारे हेल्थ बेनिफिट भी बहुत ज़्यादा है। विटामिन सी होता है, आंवला के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं हमारे बालों के लिए, हमारी स्किन के लिए, बहुत ही हेल्दी होता है। तो इसको ज़रूर बनाएं ठंडियों के सीज़न में। और फ्रेंड्स हाँ, यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा। Thank you friend, bye and फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। तब तक टेक केयर।